गूट मॉर्निंग मेरे पहरे सत्यों आपकी जो क्लास है यह है किर्वन की क्लास जहां आप लोग सीख रहे हैं टाइप सेवन सारे कोशन इंट्रिकेट वाले हैं देख लीज़ेगा सारे कोशन आपको आज जाएंगे समझेगा आज का पहला सावर देखिए समझे एक का 64 पारियों को वासर 62 है यह जिसका अधिक्तम स्कोर 620 रेन ज्यादा है 12 पारियों को छोड़ दिया जाए तो 660 साथ पारियों का वासर 660 रन हो जाता है तदा आउस्टार्व उस लाड़ी का अधिक्तम वासर क्या है पहले मैं आपको बताऊंगा इस कोशन को बेसिक मैठ पहले सकते हैं तो पारियों कि इनेंग इतनी हो गय firms किसे फार इसके पहले का योग काले के और इसका योग निकालने पार कर ना कर खुरा आता है विससे लिए Nahum देखना सुना गुरा कैसे करा तो इसका वुना इसमें यह हुआ ऑ दो का गुणा 4 में हो चुका है अब दो का गुणा 6 में होगा यह आगे जाएगा और यह इसका पीछा करेगा तो 2 गुणे 6 12 6 4 24 12 और 24 36 का 6 कैरी 3 6 संग 36 और 349 उमीद है आपको ऐसा गुणा करना आता है नहीं आता है फरेशान मत हो मैं आगे सिखाऊंगा आप लोग सीख चाएगा इसको क्या करना है 6 2 12 चाचरशंग 36 और 31 37 इतना आपने कर लिया यह 62 पारियों का उसर था यह 64 पारियों का उसर था यह 62 पार्ियों गूसर था तो यह में कितना मिला, आठ ये कितना, चार ये कितना, दो, 248 इन दो पारियों को उसत है, जो new term और महत्तम है, अब देखो उसकी maximum पारी और minimum पारी का जो अंतर है, वो question में आपको दिया होता है, और यहां पर दिया है, कितना 60 run, 180 run है, कितना 180 run है, तो maximum और minimum पारी का जो difference है, वो question में 180 बुला है, दोनों को जोड के दो का भाग, घटा के दो का भाग, minimum, maximum दोनों आ जाएंगी, आसान यह है, इन दोनों घटा लो, घटा होगे तो कितना आ जाएगा आपका, 68 आ जाएगा, और 68 का अधा करो, कितना जाएगा, 34 आ जाएगा, अगर यह new term पारी आ गई, तो 34 में 180 प्लेस कर दो, आपने जैसे 180 प्लेस किया, कितना आ गया, 214 आ गया, तो यह कौन सी पारी है, अधिक्तम, यह कौन सी है, new term, यह है अधिक्तम पारी, और यह है new term पारी, यह था question करने का basic method, आसान method क्या है, एक बार देखो, सीखो, समझो, और ऐसे ही करना, एनिंग है 64, आसाथ है 62, अगर सभी पारियां 62 की होती, जो दो पारियां जा रही है, दोनों 62 की होती, क्या आसाथ में पईवर्तन होता, नहीं होता, तो दोनों 62 की होती, तो 62, 62 होगे, अब यह बताओ, 64 में दो पारियां चलेगी, तो आसाथ पारियां बची है, बासाथ, उसने कहा, उसथ भी साथ हो गया अब ये बताओ, जो दो पारियां गई है अपना तो लेके गई प्लस 62 पारियों का उसथ भी दो कम पर गई और 62 का 2 दो कम कर गई, 62 का दो दो, अलब 124 जाधा लेके गई, तो 124 जाधा लेके गई, टोटल कितना लेके गई दो सोड़तालिस यह वही हो गया ना टोटल यह लेके गई दोनों का अंतर कोशन में दिया होता है थोड़ा सा स्मार्ट बरियें अगर आप प्रैक्टिस कर लिए अगर आपने यहाँ पे प्रैक्टिस कर ली तो अगली बार इस सवाल को आप लोग बिना पेंच ला कर पाओगे अगली बार यह सवाल आप लोग बिना पेंच लाए कर पाओगे उम्मीद हैं यह बास समझ आ गई होगी चलते हैं अगली कोशन कोशन नमबर दो की ओड़ एक क्रिकर टाड़ी के दस पारी खेलने के बाद 11 पारी में उसस सोरन बनाता है परणाम शुरूब उस समझे अब बताओ 10 पारी के कुल रन 10 एक्स हुए और 11 पारी के कुल रन 11 एक्स प्रेस पच्पन हुए 11 एक्स प्रेस पच्पन 11 पारी के रनों का योग माइनस 10 पारी के रनों का योग और दोनों का अंतर बोला है 100 रन तो यहां से क्या मिला एक्स ये पच्पन को उधर वि अब आसान सुमूए इससे जितने सवाले सारे ही ऐसे ही होते हैं बस दिमाग लगाना है चलते हैं अगले कोश्चन क्यों एक बले बाद सत्रमी बारी में 87 रन बनाता है और इस पकार उसका वासत कितना बढ़ जाता है गजाता है। सत्रिमी पारी के बाद इसका वासद। सुनना दिमाग लगाना बिना पेंचलाएं। बेसिक सबको वाता है। सत्रिमी पारी में सत्तासी रन बनाएं तो आसद बढ़ा होगा सोला का और सोला का बढ़ा तीन-टीन। गटाया जैसे रख तmud हविए गटाया, लास में नो मिलेगा, आनसर 39, आनसर क्या है? 39. प्रिजीन क्या है? इसका इस समय को ववासर 39 है. पहले का बुला हुटा, तो तीन क्या करना है? बढ़ा है ना? तो पहले वाला तीन कम होगा, तो आनसर क्या होगा? 36. ववासर पहले क्या था? 37 नया क्या है 13 अगर basic करना चाहो तो भईया जो आपकी आज़त है करू उसने बोला सत्रवी पारी में 87 रन बनाए हमने माना कि 16 पारी का उसत एक्स था सत्रे पारी में उसत एक्स प्रेस 3 हो गया 17 पारी के टोटल रन 17 एक्स प्रेस 51 सोरा पारी के टोटल रन 16 एक्स अब क्या हुआ 17 एक्स प्रेस 51 माइनस कितना 16 एक्स दोनों का अंतर 87 तो एक्स का माना आ गया 36 अवसत पहले क्या था 36 नया क्या है 49 उमीद है समझ आ गया होगा चलते हैं अगले कोशन के और अगला सवाल है कोशन नमर चार भ्यान से देखिए समझिए और कोशिज करिए सवाल को बिना पेंचलाए करने की कोशिज करें कोशन को बिना पेंचलाए करने की देखिए ग़ो 40 पारियां कुशिस करना समझार बनो बहुत आसान कर सकते हो 40 पारियां ancora 50 2 पारियां हुई कम देखो अधिक्तम मैक्तम हमेसे 2 पारी कम करेगा और 2 पारी हुई कम 2 clause 50 50 की होती तो अंतर होता 100 पारियां बची 38 औसथ हो गया 2 कम 48 का दो दो कम 38 का दो दो कम मतलब 76 कम तो जो दोनों पारियां गई है ना जो दोनों पारियां गई है वो 176 रननाई के गई ये दोनों पारियां निम्तम महत्तम दोनों है और दोनों का अंतर कोशन में दिया होता है अब दोनों को घटा के दो का भाग दो दोनों को घटाया, चार, चार में दो का भाग, दो, और दो अगर निम्तम मिला, तो ये महत्म मिला, अगर दो निम्तम पारी है, तो चार महत्म पारी है, और question का answer हो गया, समझ में आ गया हो, तो थीक है, नहीं आया, तो basic देखो, basic क्या होता है, 40 पारियों का आसत 50 तो योग हो गया 2000 दो पारियों को हटा दिया पारियां बची 38 आसत हो गया दो कम कराया गुणा तो मिला 1824 गुणा करा ले ना ठीक दोनों का अंतर 176 निवंतम और मैतम का योग 176 और अंतर दिया है 172 समी करन एक और दो को घटा के दो का भाग या जोड के दो का भाग एक माना जाएगा दो तो अगला माना जाएगा 174 ये है मिनिमुम पारिय और ये है महतम पारिय उमीद है ये बात आपको समझ आ गई होगी चलते हैं अगले सवाल की ओर एक के टाड़ी द्वारा 20 पारियों में बनाए गया रनों का उसत 32 था अगली पारिय में वे कितर रन बनाने चाहिए कि उसका उसत 4 रन बढ़ जाए अगर वो 21 पारिय में भी 32 बनाता तो वासत ने पईवर्तन होता नहीं होता और उसे 21 को 4 बढ़ाना है तो 21 को 84 रन जादा बनाना है तो 21 को 84 जादा बनाना है तो ये जो है आपके question का answer है वो 116 रन अगर बना ले तो उसका उसत पहले से 4 परचाएगा उम्मीद है आप लोग मेरी बाद समझ पा रहे होगे चलते हैं अगली question के और अगला सवाल है सवाल number 6 एक बल्ले बाज बारवी पारी में 120 सन बनाता है इस प्रकार उसका उसत रन 5 सन बढ़ जाता है बारवी पारी के बाद उसका उसत तोर क्या है बिना 55 को solve करना आता है तुम्हें ठीक है समझ सांग बारवी पारी में 120 सन बनाये तो 11वी पारी का उसत बढ़ा होगा 11पारी का उसत बढ़ा कितना बढ़ा 5 रन 11पचह 55 रन चले गए उसत को बढ़ाने में अब 120 में 55 चले गए तो 65 बचे जो ये 65 है वो इसका वरतमान इसमें का उसत है अगर 12पारी के बाद बूला तो answer 65 12 पारी के पहले बोला तो answers 60 अब question में चक्करो पूछा कैं 12 पारी के बाद तो answer 65 अमीद है मेरी बात आप समझ पा रहे होंगे और question को औरल कर पा रहे होंगे अगर बात समझ में आ रही होगी तो मज़ा आ रहा होगा नहीं तो एक समय तो सब को आता है चलते हैं अगले सवाल की ओर एक टेकेटर द्वारा 11 पारी में बनाये गए रनों का उसद 63 है उसकी पहली 6 पारियों का उसद 60 गे टाइक बाप सब लोग बहुत अच्छे सीख चुके हो ग्यारा बारी का उसद 63 है पहली छे बारी का उसद 60 है अन्तिम छे का 65 है और छटिमी बारी का मान पूछा है देखना आपको पता है इसमें दो टाइप बनते हैं टाइप बन टाइप टू सब लोग सीखे हो ठीक है एक दो तीन चार पांच छे साथ आट नो दस ग्यारा जब पहले छे अन्तिम छे एक नमबर दो बार काउंट कहते हैं टाइप वन और जब एक नमबर बस जाए उसे कहते हैं टाइप टू बसता कैसे जैसे 11 होते पहले 5 होते अंतीम 5 होते तो एक नमबर बस जाता तो इससे कहते है type 2 type 1 type 2 में difference कै type 1 में क्या होता है value plus में आएगी तो जोड़ेंगे minus आएगी घटाएंगे type 2 में क्या करते हैं उल्टा करते है plus आएगा घटाएंगे minus आएगा जोड़ेंगे type 1 type 2 जो सवाल बिना प्यापन चलाएकर लोगगे देखना सुनना ये 63 से कितना कम आपने कहा 3 ये कितना ज़ादा आपने कहा 2 कम ज़ादा कितना या कम कितना कितने में 6 में 6 कम करो अंसर हो गया जितनी देर में लोग गुणा कराएंगे जितनी देर में लोग एक गुणा कराएंगे उससे कम देर में आसर लिख जोगे टाइप प्लेयर हुआ तो नहीं तुम भी करो 11 गुणे 63 करा लेना ठीक है तो पहले आएगा 11 गुणे 63 ये आएगा जो भी आएगा ये 11 पारी के कुलन ना जाएंगे 6 गुणे 60, 6 गुणे 65, 12 का योग निकाल के 11 गटा देना 12 का योग निकालना 11 का योग गटा देना कुशन का अंसर आजाएगा उम्मीद है मेरी बास समझ गये होगे सब ऐसी करते हैं तुम भी वही करो चलो भी आगला कुशन सीखो समझो देखो ग्यारा सदस्टी एक क्रिकेट टीम की औसर ताईव 23 रन बनाए यदि पहली ख्राडी ने 113 रन बनाए हो तो अन्य ख्राडी ने कितने रन बनाए लेकिन पहले ख्राडी ने 123 बनाए तो इसके रन औसर से ज़ादा है वो 90 ज़ादा है कितने आदा है नब्बे अब नब्बे लोगों ने नब्बे लोगों जो नब्बे रन है वो कितनी लोगों में जुल गए दददस लोगों में जुल गए थे ये वास समझ रहो ना इतनी वास समझ रहो ना तो नब्बे रन अगर ददस लोगों में जुल गए थे तो नब् 23 में 9 कम कर लो 23 में 9 कम कर लो तो 23 में जैसे अपने 9 कम किया तो रन कितने आ गए 16 बाकी लोगों ने जो रन बनाए वो कितने बनाए 14 लेकिन तुम्हारी यादत नहीं है परिशान मत हो करो बिसिक 11 का उसर 23 योग निकाल लो 11 तेटिस 12 नहीं 22 और 223 कर लिया अब क्या करो 233 में से आप कितना मानिस कर लो 113 कम कर लो तो आपने 113 जब कम किया तो 140 बचा और लोग कितने हैं 11 लोग कितने 10 क्यों 11 में एक चला गया ना 10 बचे ना तो वस्त कितना हुआ ये आपकी यादत है करो कौन बना कर सकता है लेकिन कोसिज करो कुछ सीखो नया करने कोसिज करो यही करना है तो किताब में दिया है अराम से पढ़ लो कह रहा है यदि किसी खिलाडी द्वारा खेले गए 99 पारियों द्वारा बनाए गया रनों का वस्त 99 है सोवी पारी में कित्यन बनाए कि सो पारियों का असत सो रन हो जाए अच्छे शी बताओ अगर वो सो पारी में 99 रन बनाता तो असत वही रहता तो 99 से ज़ादा बनाने और 100 का एक एक बुलाना है तो 99 से 100 ज़ादा बनाने और 99 से 100 ज़ादा मतलब 199 बनाने बस खतम अगर समझधार हो तो खतम नहीं समझधार हो कराओ गुना किसने रोक आए किताब में दिया है अराम से कर लो कैसे 99 पारी का अवसत 99 है 100 पारी का अवसत 100 हो जाए तो 99 गुने 98 भाया आता है तो ठीक है नहीं आता है तो सीखो और 100 गुने 100 दोनों का अंतर होगे कतम तो मीध्य आप लोग कर लोगे चलो भीया चलते हैं अगले सवाल की ओर क्रिकेट के एक किसी क्रिकेट के खेल में 10 ओवर का रन रेट 3.2 था पहले 10 का पहले 10 का 3.2 तो उसने जो रन बनाए हैं वो 32 बनाए हैं यह बाद समझे हैं सेज सालिस ओवर में कित्ती रन बनाए हैं यदि 282 चाहिए अचा 282 में 32 बन गए हैं तो धाई सो बनाने हैं ओवर चालिस हैं कितने बनाए 6.25 यह इसका 40 पारी के लिए नया रन रेट 6.25 उम्मीद है यह बाद समझ आगी होगी और अपना कर पाएंगे चलते हैं अगले कोशन के ओड़ अगला कोशन देखें अगला समझें एक क्रिकेट मैच में पहले 30 ओवर का रन रेट 5.2 था अगले 20 ओवर में 280 रन के लच्च को पहुचाने के लिए आपेच्छित रन रेट क्या है अच्छा यह बताओ सुनना 30 ओवर का रन रेट 5.2 तो आपने जब इसका गुणा कराया 52 गुणे 3 आपने किया तो 52 गुणे 3 तीन दूनी 6 और 5 से 15 आपने रन अभी बनाए हैं 156 कितने बनाए हैं 156 अब किया रहा है 20 ओवर में 20 ओवर में 280 रन तक का लच पहुचाने के लिए आपेच्छित रन रेट क्या है अब बताओ तुम्हें 280 का रन रेट पहुचाना है आप जो बना चुके हो 156 बना चुके हो तो कितने और बनाने हैं चिको ना पॉइंट टू यही तो question का answer है उम्मीद है आप समझ गए होंगे समझ में आ गया होगा चलते हैं अगले question क्यों और अगला सावर घ्यान दें अगला समझें अगला है question number 12 किसी बल्ले बाज ने अपने carrier में 21 match में 87 run बनाए और प्रती रनों का उसद दो रन बढ़ गया एकिस्मी बारी के पहले घ्यान देना एकिस्मी बारी के पहले उसका वासद क्या था अच्छा सुनो 21 में 87 बनाए 20 का बढ़ा 2 दू बढ़ा 40 चले गए 87 में 40 गए 47 बचे 47 नया वासद है पहले का बुला 45 आंसर पहले का बुला 45 आंसर सही तरीका करने का लेकिन तुम लोग गुणा कराओगे अराम से कराओगे बेसिक मेठेट किताब में दिया है रेख सकते हो ठीक है कुछ नया सीखो यहां का मतलब क्या है कुछ नया सीखो नई आजत में लाओ कोशन को बिनार परें चलाए करने की कोर्सिस करो अगला सबल कै 50 ओवर के एक दिवसी मेठ में ए ने एक पारी में प्रती ओवर 6.2 रन की रस से रन बनाए ठीक है इसके बाद क्या है टीम बी लगी रगी और 10 ओवर बचे थे तो मैस टाई होने के लिए आवस्सिक रन रेट 6.5 था टीम बी का स्टोर अभी क्या है ऐसा उसने पूछा अच्छा पचास ओवर में रन रेट 6.1 है ज्यान देना और 6.1 का मतलब जो टूटल रन तुमने बनाए है 6.5, 6.35, 305 रन बनाए आपने जो रन बनाए हैं कितने बनाए हैं 305 आगे उला टीम भी भी खेल लई है 10 ओवर बचे हैं और टी होने टी होने के लिए 6.5 शहिए अब बताव टी होने के लिए 6.5 मतलब 65 रन चाहिए टी होने के चलिए उसके पहले बनाए कितने तब उसने 365 कम कर लो तो 305 में 65 कम कर लो तो अभी उसने रन कितने बनाए 240 यही कोश्चन का अंसर है उसने रन बनाए कितने 240 चलते हैं अगले कोश्चन की ओर जान देजिए सबी वीडियो को पाउस करके अगले कोश्चन की ओर यह आपके कोश्चन पुरा खतम हो गया है यह आपका टाइप 7 था जो खतम हो गया है उम्मीद है आपको समझ में आ गया होगा चलते हैं नेक्स आप की ओर आजब यह